सो गाइस, आज मैं आप सभी लोग को Groww App kaise use kare ये बताने वाला हूँ। बेसिकली यार ग्रो एक डीमैट account है जहाँ से आप लोग शेयर मार्केट में इन्वेस्ट कर सकते हो, mutual fund में इन्वेस्ट कर सकते हो, साथ में यहाँ से आप लोग ट्रेडिंग वगैरह भी कर सकते हो। अब यार आज मैं आप सभी लोग को एकदम डिटेल में बताने वाला हूं कि आप लोग किस तरह से Groww App को यूज़ कर सकते हो, किस तरह से आप लोगों को Groww App पर शेयर्स को बाय करना है, किस तरह से शेयर्स को सेल करना है, उसके अलावा यहाँ पर आप लोगों को ट्रेडिंग कैसे करनी है, mutual fund में कैसे इन्वेस्ट करना है। मतलब कि आज हम लोग कंप्लीट डिटेल देखने वाले हैं Groww App के बारे में। तो अगर आप लोग Groww App को यूज़ करना सीखना चाहते हो, Groww App के बारे में एकदम अच्छे से सब कुछ जानना चाहते हो, तो आप लोग करेक्ट वीडियो में आए हो। आज मैं आप लोग को बेसिक से लेकर एडवांस तक कंप्लीट डिटेल देने वाला हूँ Groww App के बारे में। तो यार अगर आप लोग Groww App के बारे में सीखना है, Groww App को चलाना सीखना है, Groww App kaise use करना है ये सीखना है, तो करेक्ट वीडियो में आए हो। आप लोग इस वीडियो को एंड तक वॉच करना। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को मेक श्योर लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना, साथ में इस बेल आइकन को भी ऑल पे हिट कर लेना, क्योंकि इन फ्यूचर में आप सभी लोग को हमारे यूट्यूब चैनल पर ऐसी वीडियोस मिलने वाली है। तो चलिए गाइस यहाँ से हम लोग अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यार सबसे पहले तो आप सभी लोग को Groww App को डाउनलोड करना है। इस ऐप की लिंक आप सभी लोग को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगी। जैसे ही आप लोग लिंक पर क्लिक करते हो ये इंटरफेस आएगा। प्ले स्टोर से गाइस आप लोग इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हो। डाउनलोड करने के बाद आप सभी लोग को एप्लीकेशन को ओपन करना है एंड ओपन करने के बाद सबसे पहले तो यहाँ पर आप लोग को अपना डीमैट account ओपन करना है। अब यार अगर आप लोगों ने अपना डीमैट account यहाँ पे नहीं ओपन किया है तो आप लोग को यूट्यूब पर सर्च करना है Groww app account opening Sharad Loot, आप लोगों को बस इतना सर्च करना है, आपको हमारी वीडियो मिल जाएगी, वीडियो को देख लेना। उसके अंदर मैंने आप लोग कंप्लीट प्रोसेस बताया है कि भाई किस तरह से आप लोग Groww App के अंदर अपना account ओपन कर सकते हो। अब जैसे आप लोग अपना account ओपन करते हो आप लोग के सामने ये इंटरफेस आने वाला है। अब सबसे पहले तो मैं यहाँ पे कुछ प्रूफ्स वगैरह आप लोग को दिखाता हूँ जो कि मैंने यहाँ से अर्न करा है, क्योंकि बेसिकली Groww App पे लोग जो लोग यहाँ पर आने वाले हैं वो पैसे कमाने के लिए ही आएंगे, इन्वेस्टमेंट करने के लिए आएंगे। तो देखो अगर आप लोग देखो तो मेरे पास करीबन आठ सौ रुपये मेरे वॉलेट में पड़े हुए हैं एंड अगर मैं आप लोग को ट्रांजेक्शन दिखाऊँ ना तो मैंने काफ़ी सारे विड्रॉल्स यहाँ पे लिए हैं, काफ़ी अच्छी मैंने यहाँ पे अर्निंग करी हुई है। अब ये कैसे करिए ये आज मैं आप लोग को एकदम अच्छे से ये भी बता दूंगा। तो अब बेसिकली देखते हैं कि भाई इस ऐप को आप लोग कैसे यूज़ करने वाले हो। तो जैसे आप लोग आते हो आप लोग के सामने होम पेज कुछ इस तरह का आएगा। यहाँ पर आप लोग को ऊपर निफ्टी फिफ्टी, बैंक निफ्टी, फिर यहाँ पे आप लोग को सेंसेक्स देखने को मिल जाता है। अब निफ्टी फिफ्टी, बैंक निफ्टी क्या है, सेंसेक्स क्या है, इसके बारे में कुछ लोग को पता होगा एंड बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनको नहीं पता होगा। तो बेसिकली शेयर मार्केट में Nifty fifty and bank Nifty and Sensex से आप लोग ये एनालाइज कर सकते हो कि आज का मार्केट अप गया या डाउन गया। बेसिकली निफ्टी फिफ्टी में टॉप फिफ्टी कंपनीज जो इंडिया की टॉप फिफ्टी कंपनीज है वो लिस्ट होती हैं, सेंसेक्स में भारत की जो टॉप थर्टी कंपनीज हैं वो लिस्ट होती हैं, बैंक निफ्टी में जो इंडिया की बैंक की कंपनीज रहती हैं वो लिस्ट रहती हैं। तो ये कुछ यहाँ पर होता है। अब आप लोग bank Nifty, Nifty fifty and Sensex के थ्रू ये पता कर सकते हो कि आज के दिन मार्केट अप गया या डाउन गया है, आज के दिन मार्केट में बाय हुआ है या सेल ज़्यादा हुआ है। जैसे कि अगर हम लोग देखें तो आज मार्केट करीबन zero point twenty two percent up गया है, one thirty two point one thirty one point approximately up गया है। तो मतलब कि आज मार्केट अप गया है, आज मार्केट में बाइंग बहुत ज़्यादा हुई है, मार्केट मार्केट में बाइंग ज़्यादा हुई है इसलिए मार्केट अप गया है। आप लोग यहाँ पर ये देख सकते हो निफ्टी फिफ्टी के थ्रू। एंड आज के दिन अगर आप लोग देखोगे तो मैक्सिमम जो स्टॉक्स एंड शेयर्स होते हैं वो अप ही गए होंगे। अब यार अगर आप लोग नीचे आते हो तो नीचे आप लोग को ऑप्शन मिल जाएगा कि मोस्ट बॉट ऑन ग्रो का, मतलब ग्रो पर कौन से शेयर सबसे ज़्यादा बाय करे गए हैं वो आप लोग को यहाँ पर दिखेंगे। उसके बाद नीचे अगर हम लोग आते हैं तो नीचे आप लोग को प्रोडक्ट्स एंड टूल्स का ऑप्शन मिलता है, जिसमें आप लोग को फ्यूचर एंड ऑप्शंस का option, intraday, all stocks and IPO, चार ऑप्शंस मिलते हैं। इसके बारे में हम लोग आगे जानेंगे अच्छे से। पहले तो हम लोग बेसिक जान लेते हैं कि भाई क्या क्या चीज़ें यहाँ पर दी गई हैं। फिर यहाँ पे आप गेनर्स एंड लॉजर्स लूजर्स का ऑप्शन दिखता है। तो अगर आप लोग गेनर्स में रहते हो तो गेनर्स में आप लोग यहाँ पे लार्ज कैप सेलेक्ट करते हो तो लार्ज कैप की जो बड़ी बड़ी कंपनियां रहती है जिनका टर्नओवर बहुत ज़्यादा रहता है, ठीक है, जो कंपनीज लार्ज कैप में आती हैं वो कंपनीज के अंदर कौन सबसे ज़्यादा गेन किया है आज, वो यहाँ पे गेनर्स में आ जाएगा। मिड सेलेक्ट करोगे तो मिड कैप में आज सबसे ज़्यादा किसने गेन किया वो मिड कैप वाली कंपनी आ जाएंगी। स्मॉल कैप में किसने सबसे ज़्यादा गेन किया वो स्मॉल कैप में आ जाएंगी। लूजर्स में आते हो, लार्ज कैप में आते हो तो आज आप लोगों को देखने को मिलेगा कि आज के दिन कौन सी ऐसी लार्ज कैप वाली कंपनी है, कौन सी ऐसी सबसे बड़ी कंपनी है जो आज के दिन लॉस करी है, तो जिसमें से अदानी ट्रांसमिशन है। अब ये निफ्टी फिफ्टी में भी आता है, सेंसेक्स में भी ये शेयर आता है। तो ये आज करीबन 4.97% जो है टूटा है, गिरा है। इसकी वैल्यू 4.97% से मतलब अप्रॉक्सीमेटली 5% से कम हुई है। अगर इसका प्राइस करीबन आठ सौ चालीस रुपये अभी है तो इसका मतलब ये करीबन सुबह के टाइम पर इसका प्राइस करीबन 900, अप्रॉक्सीमेटली 900 रुपये के आसपास होगा। अब भाई देखो यहीं पर आप लोगों को सारे के सारे सी, सी, सी मोर पर क्लिक करने के बाद लाइन से आप लोग सारे के सारे शेयर्स देख सकते हो जो आज के दिन गिरे हैं। मिड कैप वाले शेयर्स देख सकते हो कि मिड कैप में कौन से ऐसे शेयर हैं जो आज के दिन गिरे हैं। स्मॉल कैप में स्मॉल पे क्लिक करके स्मॉल कैप में देख सकते हो कि आज के दिन कौन से ऐसे शेयर हैं तो इसको स्मॉल कैप में सबसे ज़्यादा गिरे हैं। तो आप लोग देख सकते हो सी मोर पर क्लिक करके पूरी लिस्ट आप लोग लाइन से यहाँ पर देख सकते हो। फिर स्टॉक एंड न्यूज़ पे आते हो तो स्टॉक एंड न्यूज़ में जो न्यूज़ में स्टॉक है वो आप लोग को दिख जाते हैं, ठीक है। ट्रेंडिंग में जो करंट टाइम पर चल रहे हैं, न्यूज़ में बहुत ज़्यादा खबरें आ रही हैं, वो आप लोग को दिख जाएंगे। फिर यहाँ पर आप लोग के सामने एक होल्डिंग का ऑप्शन आता है। बेसिकली होल्डिंग में जिन स्टॉक्स को आपने होल्ड करके रखा है वो आप लोग को होल्डिंग्स में देखने वाले हैं। एबीसी में अब यहाँ पर आप लोग को यहाँ पे एक साइड में एक वॉच लिस्ट का ऑप्शन मिलता है। तो भाई देखो यहाँ पर क्या होता है, बेसिकली आप लोग शेयर मार्केट में Groww App की मदद से इन्वेस्ट करोगे। तो शेयर मार्केट क्या है, होता है, पहले इन शॉर्ट में आप लोग को बताता हूँ। तो जैसे कि यार अगर आपको कुछ बाय करना रहता है, कुछ सामान खरीदना है, तो आप लोग मार्केट में जाते हो, वहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट शॉप्स रहती हैं, तो आप लोग वहाँ पर जाकर पैसे देते हो, पैसे देने के बाद कोई सामान खरीदते हो। सेम वैसे ही शेयर मार्केट में कुछ उसी टाइप से होता है। अब हाँ, ये यहाँ पे सामान आप लोग नहीं खरीदते, यहाँ पे आप लोग शेयर्स खरीदते हो। शेयर्स का मतलब क्या है, कंपनी में हिस्सेदारी खरीदते हो। अब बहुत बड़ी बड़ी कंपनीज हैं, जैसे कि हम लोग बात करें रिलायंस, टाटा, बिरला, इतनी बड़ी बड़ी कंपनी है। अब देखो यार, इसके इनके इस कंपनी के पीछे अगर हम लोग रिलायंस कंपनी को देते हैं तो इसके पीछे अरबों करोड़ों रुपए लगे हुए हैं, लगे अरबों करोड़ों रुपए बता रहा हूं मैं, लगे हुए हैं, ठीक है, लाखों करोड़ों रुपए इसके पीछे इन्वेस्ट हैं, ठीक है, इस कंपनी में लगे हुए हैं। अब ये एक सिंगल बंदा, मतलब कि मुकेश अंबानी जी सिंगल बंदे, ये इसमें इतना पैसा नहीं लगा सकते। तो ये क्या करते हैं कि अपने शेयर्स को डाइल्यूट करते हैं, ठीक है, उसके बाद कुछ शेयर्स में शेयर्स को पब्लिक में देते हैं, पब्लिक से पैसा लेते हैं, जिसको अपनी कंपनी में लगा के कंपनी को ग्रो करते हैं, कंपनी ग्रो होती है, तो जो, जो, जो लोगों से पैसा लिया है, पब्लिक से पैसा लिया है, जो, जो उनके शेयर होल्डर हैं उनको प्रॉफिट होता है डिविडेंड के रूप में, एंड साथ में उनका जो शेयर का प्राइस रहता है वो भी बढ़ता है। एंड इससे कंपनी को तो प्रॉफिट होता ही, उनको तो प्रॉफिट होता ही होता है, साथ में जो शेयर होल्डर्स हैं उनको भी प्रॉफिट होता है। तो आप लोग जो बड़ी बड़ी कंपनियां हैं जिनके प्रोडक्ट्स आप लोग यूज कर रहे हो, आप लोग उनमें हिस्सेदारी ले सकते हो, आप लोग एक तरीके से उनके अंदर अपनी ओनरशिप ले सकते हो। ये आप लोग को शेयर मार्केट में देखने को मिलता है। तो सेम वैसे ही आप लोग Groww App की मदद से शेयर्स को बाय कर सकते हो। जो कंपनीज लिस्ट, लिस्ट है शेयर मार्केट में, आप सभी लोग उन सभी कंपनीज के शेयर्स यहाँ से बाय कर सकते हो। अब जैसे कि अब आप लोगों को कोई, आपका कोई फेवरेट शेयर है तो उसको अगर आप लोग वॉच लिस्ट बनाना चाहते हो, आपको ये लग रहा है कि हमें चार पांच शेयर हैं जिनको मैं डेली एनालाइज कर रहा हूँ, ठीक है, आप लोग एक दो महीने से एनालाइज कर रहे हो एंड आप लोग ये सोच रहे हो कब कौन सा बेस्ट टाइम आए जिस टाइम पर हम लोग शेयर को बाय करें, तो बार बार सर्च करना तो पॉसिबल नहीं होता है, मतलब बहुत टाइम लग जाता है। तो इसके लिए क्या कर सकते हो, आपको आना है, साइड में एक वॉच लिस्ट का ऑप्शन था, इसके ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप लोग को वॉच लिस्ट का नाम लिखना है, जैसे कि मैं लिख देता हूँ मोटर्स ग्रुप, ठीक है, मोटर्स ग्रुप मैंने लिखा, मोटर्स ग्रुप जितने भी मोटर्स की मतलब शेयर्स होंगे मैं इसके अंदर क्रिएट ले आऊँगा। मैंने मोटर लिखा, क्रिएट पे क्लिक किया, फिर जितने भी यहाँ पे मोटर्स के जितने भी जितने भी मोटर्स के शेयर्स होंगे सबको मैं यहाँ पर ऐड कर लूंगा, जिनको जो जो मुझको यहाँ पे पसंद है, जिनको मैं डेली देखता हूँ। तो बस ये कुछ शेयर्स हैं, तो मैं क्या करूँगा, साइड में जो ये आ रहा है ना ऑप्शन, ये इसके ऊपर क्लिक करके जो ये ग्रीन ग्रीन आ रहा है इसके ऊपर क्लिक करके इनको मैं ऐड कर सकता हूँ। अब जैसे कि देखो मैंने करीबन यहाँ पे तीन चार शेयर्स ऐड करें, अब मैं बैक करूंगा, अब देखो मेरा यहाँ पे जो वॉच लिस्ट है यहाँ पे क्रिएट हो जाएगी। तो सेम ऐसे ही आप लोग यहाँ पे वॉच लिस्ट को क्रिएट कर सकते हो। प्लस के आइकन पे क्लिक करने के बाद आप लोग यहाँ पर वो, वो नाम लिखने के बाद वॉच लिस्ट का ऐड करने के बाद आप लोग को बस ऐड कर लेना है। बस ऐड करने के बाद आपका जो शेयर रहेगा यहाँ पर वॉच लिस्ट में ऐड हो जाएगा। देखो मेरा मोटर्स ग्रुप में जो मैंने शेयर्स को ऐड करे थे मेरे यहाँ पर ऐड हो चुके हैं। मैं एक ही बार यहाँ पर आके उन सभी शेयर्स को देख सकता हूँ। तो इस तरह से यहाँ पे आप लोग अपने वॉच लिस्ट क्रिएट कर सकते हो जिसमें आप लोग अपने फेवरेट शेयर्स को देख सकते हो जिनको आप लोग डेली एक बार में एनालाइज कर सकते हो। तो ये वॉच लिस्ट का मतलब ये होता है। बाकी अब यहाँ पे शेयर्स को बाय कैसे करते हैं, सेल कैसे करते हैं, हम लोग वो देखते हैं। तो किसी भी शेयर को बाय करने के लिए, सेल करने के लिए सबसे पहले तो आप लोगों को ऊपर सर्च के बटन पे आना है। आप लोग को ये डिसाइड करना है कि आप लोग को किस शेयर में इन्वेस्ट करना है। जैसे कि मैं टाटा मोटर्स में इन्वेस्ट करना चाहता हूँ तो मैं टाटा मोटर्स के शेयर को ओपन कर लिया है। अब जैसे हम लोग टाटा मोटर्स को सर्च सर्च करते हैं, ऊपर हमने टाटा मोटर्स सर्च किया, ठीक है, टाटा मोटर्स हम लोग सर्च करेंगे तो ऊपर सबसे टॉप पर शेयर आ जाएगा। हम लोग क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पर दिखाएगा कि भाई आज के दिन कितना शेयर अप गया है, कितना डाउन गया है। तो आज के दिन करीबन 14 पॉइंट ये शेयर अप गया है, मतलब कि अप्रॉक्सीमेटली तीन परसेंट का गेन दिया है शेयर ने। अगर हमने आज में एक लाख रुपए लगाए होते तो आज हमारा तीन हज़ार रुपये का अप्रॉक्सीमेटली फायदा हो जाता। एंड अगर किसी ने एक करोड़ रुपए लगाए होते तो उसको तीन लाख रुपए का, किसी ने सौ करोड़ रुपए लगाए होते तो उसको करीबन तीन करोड़ का यहाँ पर फायदा हो जाता, तीन परसेंट का फायदा हो जाता। अब भाई देखो अगर आप लोग यहाँ पर आते हो तो आप लोग यहाँ पर सबसे पहले तो नीचे यहाँ पे आप लोगों को टाइम डेट दिखता है। आप लोग एक वीक, एक वीक, एक मंथ, एक year, five year and all all time का आप लोग यहाँ पे देख सकते हो कि भाई कितना ये शेयर अप गया है, कितना डाउन गया है, कब अप गया है, कब डाउन गया है। इस तरीके से आप लोग ग्राफ इसके एनालाइज कर सकते हो। आप लोग साइड में कैंडल ग्राफ लगा सकते हो, साइड में ऑप्शन मिल जाता है आप लोग को। एंड यहाँ पर ये बटन मिलता है, इसके ऊपर क्लिक करने के बाद बिल्कुल अच्छे से आप लोग ग्राफ को एकदम अच्छे से एनालाइज कर सकते हो, ठीक है। साथ में आप लोग को बहुत सारे फीचर्स भी यहाँ पर मिल जाते हैं जिनके यूज से आप लोग लाइन वगैरह ड्रॉ करके एकदम अच्छे से देख सकते हो कि भाई ग्राफ कब अप गया है, कब डाउन गया है। तो बेसिकली यहाँ पर आप लोग ग्राफ देख सकते हो कि भाई कैसे क्या कब क्या प्राइस रहा है। तो करंट टाइम पर तो उसका प्राइस चल रहा है पाँच सौ तीस रुपये एक शेयर का। एंड आप लोग नीचे आते हो तो नीचे आप लोग को ओवरव्यू में टुडेज लो टुडेज हाई दिखता है। तो टुडेज लो का मतलब है कि आज के दिन ये शेयर कितना सबसे ज़्यादा डाउन गया है, तो करीबन पाँच सौ इक्कीस रुपये का सबसे ज़्यादा डाउन मारा है इस शेयर ने। एंड हाई गया है पाँच सौ सैंतीस रुपये का एंड अभी पाँच सौ तीस रुपये चल रहा है। एंड अगर हम लोग फिफ्टी टू वीक्स मतलब कि बावन वीक का लो एंड हाई देखें तो ये करीबन होता है तीन सौ छत्तीस रुपये का लो गया है, पाँच सौ सैंतीस रुपये का हाई गया है, मतलब कि अभी हाई गया है, जो हाई अभी गया था, ठीक है, जो आज हाई गया है ये इसका हाई रहा है आज के दिन, ठीक है, ये इसका बावन वीक का हाई रहा है। बाकी volume of shares buy and sell order कितने लग रहे हैं ये आप लोग देख सकते हो। बाय ऑर्डर करीबन पच्चीस परसेंट है, सेल ऑर्डर सेवेंटी फाइव परसेंट है। बाय ऑर्डर का मतलब होता है अगर किसी भी शेयर की बाइंग ज़्यादा हो रही है तो उसका शेयर का प्राइस बढ़ता है, एंड वहीं पर किसी भी शेयर की सेलिंग ज़्यादा हो रही है तो उसका शेयर का प्राइस घटता है, ये होता है। एंड एक्सपर्ट की रेटिंग यहाँ पर एक्सपर्ट्स क्या बोल रहे हैं कि एटी फोर परसेंट एक्सपर्ट बोल रहे हैं कि अभी शेयर को बाय कर लो, टेन परसेंट बोल रहे हैं कि अभी इसको होल्ड करो, एंड सिक्स परसेंट एक्सपर्ट बोल रहे हैं कि इसको सेल कर दो। अब उसके बाद नीचे आके फंडामेंटल्स आप देख सकते हो किसी भी कंपनी के जिसके आप लोग शेयर बाय करने जा रहे हो, आपको मार्केट कैपिटल मिल जाएगा उसका, ठीक है, आरओई रिटर्न ऑफ इन्वेस्टमेंट क्या चल रहा है, पी रेशियो वगैरह, बाकी डेप्ट टू इक्विटी रेशियो, सब कुछ आप लोग को यहाँ पे मिल जाता है। आप लोग सब कुछ अच्छे से एनालाइज कर सकते हो, प्रॉफिट वगैरह देख सकते हो कि कंपनी कब कितना कितना प्रॉफिट कर रही है। तो अभी तो कंपनी लॉस में थी, लेकिन करंट टाइम पर ये प्रॉफिट में आ चुकी है। आप लोग देख सकते हो कि करोड़ में कितना प्रॉफिट कंपनी ने किया है, नेटवर्थ क्या है कंपनी की वो देख सकते हो, कंपनी के बारे में देख सकते हो, शेयर होल्डिंग पैटर्न क्या है कि कंपनी के पास प्रमोटर्स के पास कितना शेयर है, मतलब कंपनी के ओनर के पास कितना शेयर है, रिटेल मतलब कि हम लोग के पास कितना शेयर है, फॉरेन जो इंस्टीट्यूशन है उनके पास कितना शेयर है, mutual fund में कितना शेयर इन्होंने डिस्ट्रीब्यूट किया है, वो आप लोग देख सकते हो। अगर प्रमोटर्स का शेयर चालीस परसेंट से ऊपर है तो काफ़ी सही माना जाता है, तो चालीस परसेंट से ऊपर है, सही है, कोई दिक्कत नहीं है। अब हमको इस शेयर को बाय करना है, हमने फंडामेंटल्स देख लिए, कंपनी के बारे में एकदम सब कुछ देख लिया। अब यहाँ पर आप लोगों को और न्यूज़ वगैरह मिल जाती है, न्यूज़ वगैरह भी देख सकते हो, फ्यूचर एंड ऑप्शंस के भी आप लोग बाय एंड सेल यहाँ पे कर सकते हो, जो कि ट्रेडिंग में आता है, उसके बारे में हम लोग आगे बात करेंगे। और किसी भी शेयर को बाय करने के लिए बाय के ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप लोग को सबसे पहले तो क्वांटिटी लिखनी है कि भाई कितने क्वांटिटी में आपको शेयर को बाय करना है। फिर यहाँ पर नीचे आप लोग को एक ऑप्शन मिल जाता है प्राइस मार्केट का। अब इसका मतलब क्या होता है, बेसिकली अगर आप लोग प्राइस मार्केट पे क्लिक करते हो तो प्राइस मार्केट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप लोग को प्राइस लिखना रहता है। अब देखो करंट टाइम पर इसका प्राइस चल रहा है पाँच सौ तीस पॉइंट एटी फाइव, मतलब करीबन पाँच सौ इकतीस रुपए का एक शेयर मिल रहा है। अब पाँच सौ इकतीस रुपए का भी एक शेयर मिल रहा है एंड आपको ये लग रहा है कि अभी शाम तक इस शेयर का प्राइस पाँच सौ बीस रुपए हो जाएगा, आपको ये लग रहा है। तो आपको करना क्या है, आपको पाँच सौ बीस रुपए यहाँ पे लिखने हैं एंड बाय पे क्लिक कर देना है। आप लोग बाय पे क्लिक करोगे तो जब भी इस शेयर का प्राइस पाँच सौ बीस रुपए आएगा ऑटोमेटिक आपका ये शेयर बाय हो जाएगा। अब अगर आप लोग वेट नहीं कर सकते, देख नहीं सकते तो आपको लिए बेस्ट है, लेकिन आपको तुरंत शेयर बाय करना है तो आप लोग मार्केट पे आओ, मार्केट पे लगाओ, बाय पे क्लिक कर दो, आपका शेयर बाय हो जाएगा। मेरा शेयर बाय हो चुका है, मैं डन पे क्लिक कर दिया। देखो होल्डिंग्स में मेरा शेयर आ चुका है एंड इंस्टेंट देखो मार्केट जो होती है शेयर मार्केट वो सुबह नौ बजकर पंद्रह मिनट पर ओपन होती है, तीन बजकर पैंतालीस मिनट पर क्लोज हो जाती है। तो इसके बीच में शेयर्स हमेशा अप डाउन अप डाउन होते हैं। जितने भी पब्लिक हॉलीडे रहते हैं, सैटरडे संडे एंड जितने भी पब्लिक हॉलीडे रहते हैं उन सब दिनों शेयर मार्केट बंद रहती है। तो शेयर मार्केट क्लोज बहुत ज़्यादा दिन रहती है, आपको सब कुछ देखना है। जब शेयर मार्केट ओपन होती है तो हर सेकंड में फ्लक्चुएशंस होती हैं, up down up down up down हर एक शेयर में होता है। तो देखो जैसे ही शेयर का प्राइस बढ़ रहा है हमारा प्रॉफिट हो रहा है, एंड जैसे शेयर का प्राइस घट रहा है वैसे हमारा लॉस हो रहा है। तो ये हमको यहाँ पे प्रॉफिट एंड लॉस सब कुछ दिखता रहेगा, आप लोग यहाँ से देख सकते हो वो चीज़। बाकी इस तरह से आप लोग को शेयर्स को बाय करना है। अब इसी शेयर को सेल करने के लिए आप लोग ऊपर से आके टाटा मोटर्स को सर्च करके यहाँ से सेल कर सकते हो। अदरवाइज जो आपकी होल्डिंग्स है आपको होल्डिंग्स में आना है, शेयर पे क्लिक करना है, फिर सेल के बटन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप लोग को क्वांटिटी लिखनी है कि भाई कितने क्वांटिटी में शेयर्स को सेल करना है। फिर उसके बाद यहाँ पर प्राइस मार्केट का ऑप्शन दिख रहा है। अब यार देखो यहाँ पर भी आपको ये ऑप्शन मिल जाता है। आपको ये लग रहा है कि पाँच सौ तीस रुपये का शेयर का प्राइस है, लेकिन मैं इस शेयर को पाँच सौ पैंतीस रुपये पर बेचना चाहता हूँ। तो करना क्या है, आपको 535 यहाँ पे लिखना है। लिखने के बाद सेल पे क्लिक कर देना है। अब जैसे आप लोग सेल पे क्लिक करोगे तो आपका इंस्टेंट शेयर सेल नहीं होगा, आपका ये ये प्रोसेसिंग में पड़ जाएगा, ऑर्डर में लग जाएगा। जैसे इस शेयर का प्राइस पाँच सौ पैंतीस रुपये होगा, इंस्टेंटली आपका शेयर सेल हो जाएगा। तो इस तरह से आप लोग शेयर सेल कर सकते हो। अगर आप लोग अपने मनचाहे अमाउंट पे सेल करना चाहो, वेट नहीं कर सकते तो अदरवाइज आपको इंस्टेंट सेल करना है, शेयर को सेलेक्ट करो, सेल पे क्लिक करो, मार्केट पे करो एंड सेल पे क्लिक करो तो आपका यहाँ पे ऑर्डर लग जाएगा, इंस्टेंटली सेल हो जाएगा। तो मैंने तो पहले ही ऑर्डर लगा हुआ है, मैं क्या करता हूँ इसको मैं मार्केट पे करके सेल कर देता हूँ। तो मेरे को सेल हो चुका है, मैंने सेल कर दिया शेयर को, मेरा सेल हो चुका है और मेरा पैसा मेरे वॉलेट में भी आ चुका है, ठीक है, आप लोग देख सकते हो। तो इस तरह से कुछ शेयर्स को यहाँ पे बाय करते हैं, सेल करते हैं। बाय एंड सेल करने का प्रोसेस ये रहता है। बाकी मैंने आप लोग को डिटेल तो यहाँ पर बताई ही है। अब इसके बाद हम लोग mutual fund को देख लेते हैं। तो mutual fund में गाइस क्या है, साइड में आप लोग को नीचे mutual fund मिल जाता है। mutual fund में आप लोग को काफी सारे फंड मिल जाते हैं, ठीक है, काफी सारी स्कीम्स मिल जाती हैं। पॉपुलर फंड यहाँ पे आप लोग के सामने है। अब आप लोग किसी भी एक पॉपुलर फंड के अंदर यहाँ पे आप लोग को अलग अलग टाइप के फंड मिल जाते हैं। Equity small small cap fund मिल जाता है, साथ में अदर इंडेक्स, ठीक है, हाई रिटर्न फंड मिल जाता है, साथ में आप लोग कम रिस्क कम रिस्क कम रिवॉर्ड वाले फंड्स मिल जाते हैं। तो जैसे कि यहाँ पर अगर आप लोग निफ्टी फिफ्टी वगैरह में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो उसके भी आप लोग को यहाँ पे काफी सारे फंड्स वगैरह मिल जाते हैं। जैसे कि अगर हम लोग देखें तो आईसीआईसीआई का जो ये प्लान है मुझे काफी सही लगता है, ठीक है। इसके अंदर एक महीने के अंदर एक one point thirty one percent का रिटर्न मिला है, छह महीने में तीन परसेंट का, एक साल में सोलह परसेंट का रिटर्न इसने दिया है। आपको करना क्या है, आपको अपना फेवरेट फंड सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद वन टाइम या फिर स्टार्ट एसआईपी, दो ऑप्शन मिलते हैं। आप लोग एक बार में भी इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। एंड अगर आप लोग मंथली एसआईपी करना चाहते हो, एक, एक तरीके से ईएमआई तरीके से करना चाहते हो, क्योंकि ईएमआई में क्या होता है कि हर महीने आपकी एक पर्टिकुलर डेट पर पर्टिकुलर टाइम पर आपका एक पर्टिकुलर अमाउंट कट होता रहता है। तो अगर आप लोग इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो कि हाँ मुझको हर महीने कम से कम दस हज़ार रुपये सेव करने हैं अपनी सैलरी से, या पाँच हज़ार रुपये सेव करने हैं, मुझको अपने फ्यूचर में कुछ खरीदना है या कुछ भी, बस हमको सेव करने हैं इतने रुपये, तो करना क्या है, स्टार्ट यहाँ पे स्टार्ट एस I P पे क्लिक करना है। अमाउंट है ना कि पाँच हज़ार रुपये को आप लोग एसआईपी करोगे या कितने की करोगे। उसके बाद आप लोग को यहाँ पे पेमेंट वगैरह करनी है। फिर हर महीने आप आपको एक फॉर्म फिल करना पड़ेगा एंड फॉर्म फिल करने के बाद हर महीने की एक डेट आप लोग सेलेक्ट करोगे, उस डेट को आपका जो पैसा रहेगा उतना आपके बैंक से ऑटोमेटिक डिडक्ट हो जाएगा। अब ये ईएमआई की तरह नहीं है कि अगर आपने पे नहीं किया तो आपके बैंक में रिकवर, आपके घर में रिकवरी एजेंट आएंगे, पैसे आपसे वसूल लें, ऐसा कुछ नहीं है। नहीं पे करोगे तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आपके ऊपर है कि आप कितना इन्वेस्ट कर सकते हो, टोटली आपके ऊपर डिपेंड करता है। करना चाहो तो आप लोग मंथली एसआईपी यहाँ पे कर सकते हो। वन टाइम पर आके आप लोग एक बार में कुछ यहाँ पे इन्वेस्ट करना चाहते हो तो एक बार में भी अमाउंट यहाँ पे mutual fund में इन्वेस्ट कर सकते हो। जिनका बिजनेस है, जिनके पास एक बार में ही पैसा आता है, उनको एक लाख पचास हज़ार एक साल में एक बार में डालना है तो एक बार में भी यहाँ पर डाल सकते हैं। तो आप बस बाय करना है, बस फंड सेलेक्ट करना है, वन टाइम इन्वेस्टमेंट करनी है। जो भी आप लोग फंड आपके रहेंगे वो डैशबोर्ड पर आके आप लोग देख सकते हो, जो भी फंड आएंगे यहाँ से आप लोग सेल वगैरह कर सकते हो। ऑर्डर्स में आके आपके जो ऑर्डर्स लगे वो दिख जाएंगे, जिसकी मेरा अभी तीन हज़ार रुपये की एसआईपी आई है, मुझको उसको पे करना है। तो इस तरह से mutual fund में यहाँ पे होता है सीन। फिर आता है बात यहाँ पे ऑप्शन ट्रेडिंग का, मतलब कि ट्रेडिंग की। तो ट्रेडिंग करने के लिए आपको आना है फ्यूचर एंड ऑप्शंस पर, एफ एंड ओ का ऑप्शन मिलता है, आप लोग को इसके ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप लोग के सामने ऑप्शन चेन आ जाती है। ऑप्शन चेन में आप लोग को निफ्टी फिफ्टी एंड बैंक निफ्टी दो में आप लोग को ट्रेड करने का ऑप्शन मिलता है। बैंक निफ्टी या निफ्टी फिफ्टी दोनों में से कहीं भी आप लोग ट्रेड कर सकते हो। मान लीजिए आप लोग को निफ्टी फिफ्टी में करना है तो बैंक निफ्टी बेसिकली जो एक्सपर्ट है उनके लिए है, निफ्टी फिफ्टी जो एक्सपर्ट जो बिगनर है उनके लिए है। बैंक निफ्टी काफ़ी ज़्यादा वॉलेटाइल रहता है इसका मार्केट, एंड निफ्टी फिफ्टी थोड़ा बहुत आराम आराम से चलता है। तो हम लोग निफ्टी फिफ्टी में आते हैं, यहाँ पर आपका ऑप्शन चेन खुल जाएगा। अब ऑप्शन चेन में आप लोगों को देखना है कि भाई मार्केट अप जाएगा या डाउन जाएगा। आपको एक ए, कुछ प्रीमियम का प्राइस मिलता है, उस प्रीमियम के प्राइस के हिसाब से आपको बाय सेल करना पड़ता है। अब देखो ट्रेडिंग के ऊपर तो मैं आप लोगों को सबसे सब कुछ अच्छे से नहीं बता रहा, लेकिन फ्यूचर एंड ऑप्शन से ही ट्रेडिंग होती है। आपको करना क्या है, ऑप्शन ट्रेडिंग कैसे करते हैं, sharad loot इतना सर्च करना है, आपको हमारी वीडियो मिल जाएगी। मैंने बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया है, यहाँ तक कि मैंने अपने खुद पैसे इन्वेस्ट कर कर लाइव करके दिखाया है। तो ट्रेडिंग सीखनी है तो जाओ उस वीडियो को देखो। बाकी शेयर्स को बाय करना, सेल करना, ऐप को कैसे यूज़ करते हैं, कहाँ कहाँ कौन कौन से फीचर्स मिलते हैं, ये तो मैंने आप लोगों को यहाँ पर बता ही दिया है। बाकी यहाँ पर आप लोगों को आईपीओ वगैरह मिल जाता है। आईपीओ का मतलब होता है इनिशियल पब्लिक ऑफरेंस। अगर कोई कोई कंपनी मार्केट में लिस्ट होने आ रही है तो सबसे पहले वो अपना आईपीओ लेकर आती है। आईपीओ का मतलब होता है इनिशियल पब्लिक ऑफरेंस। इसमें कंपनी अपने शेयर्स कुछ मतलब शेयर्स लिस्ट करती है मार्केट में एंड उसका एक प्राइस लगाती है कि भाई हाँ इतना है, उस प्राइस के हिसाब से लोग पे करते हैं। जैसे कि सौ शेयर्स का दस हज़ार रुपये, सौ शेयर्स का पाँच हज़ार रुपये, ऐसे कुछ रहता है सीन। तो आप लोग उसके अंदर आईपीओ के अंदर अगर कोई शेयर कंपनी मार्केट में लिस्ट होने आ रही है, सबसे पहले उसके अंदर आपको हिस्सेदारी लेनी है। ठीक है, आपको लग रहा है कि हाँ प्रॉफिट देगी, जैसे कि पेटीएम का आईपीओ आया था, जोमैटो का आईपीओ आया था, ऐसे काफी सारी बड़ी बड़ी कंपनीज के आईपीओ आए थे आईपीओ आए थे। तो इन्वेस्ट का इन्वेस्ट करना है तो आईपीओ आप लोग को दिख जाएंगे जो क्लोज हो चुके हैं, जो आने वाले आईपीओ हैं। अब ओयो का आईपीओ आने वाला है तो बिडिंग अभी अनाउंस हो जाएगी, आप लोग को यहाँ पे रुपए लगाने हैं तो आप लोग लगा सकते हो। तो आईपीओ में आप लोग को जो शेयर्स वगैरह आने वाले हैं मार्केट में वो दिख जाते हैं। ठीक है, ऑल स्टॉक्स में आप लोग को स्टॉक्स वगैरह सारे मिल जाएंगे, जितने स्टॉक्स यहाँ पे मार्केट में आप लोग की लिस्ट है वो सब आप लोग को यहाँ पे मिल जाएंगे। फिर उसके बाद intraday में आप लोग वही ट्रेडिंग वगैरह का सीन है, मैंने आप लोग को बताया है ऑप्शन ट्रेडिंग कैसे करते हैं, sharad loot सर्च करो, वीडियो मिल जाएगी। यहाँ पर आप लोग को प्रोफाइल पे क्लिक करना है। प्रोफाइल पे क्लिक करने के बाद रेफर एंड अर्न का ऑप्शन मिलता है। आप लोग अपने हर एक फ्रेंड को इन्वाइट कर कर उस फ्रेंड से तीन सौ रुपये अर्न कर सकते हो। मैंने इस ऐप से करीबन एक लाख सत्तर हज़ार की साठ हज़ार के आसपास सिर्फ और सिर्फ रेफर से अर्न करे हैं। ठीक है, मैं आप लोग को दिखा भी देता हूँ, एक लाख इकसठ हज़ार दो सौ नौ सौ रुपये करीबन मैंने नौ सौ रुपये टोटली रेफर से अर्न करे हैं। आप लोग भी किसी फ्रेंड को इन्वाइट करते हो अपने फ्रेंड को, एंड वो यहाँ पे अपना अकाउंट ओपन करता है आपके लिंक पे क्लिक करने के बाद, एंड आप अकाउंट ओपन करने के बाद ट्रेड करता है तो अकाउंट ओपन पर सौ रुपये, ट्रेड करने पर मतलब कि शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करने पर दो सौ रुपये आपको मिलते हैं। तो कुछ ये सीन यहाँ पर होता है। तो कुछ इस तरह से इस ऐप को यूज़ करते हैं। मैंने आप लोगों को सब कुछ बताया है, कैसे शेयर्स को बाय करते हैं, कैसे सेल करते हैं, ऑर्डर्स वगैरह कैसे लगाते हैं, कैसे चेक करते हैं शेयर्स कैसा है, वॉच लिस्ट वगैरह क्रिएट करना, सब कुछ मैंने आप लोगों को यहाँ पर बताया है। mutual fund के बारे में लगभग बता दिया है। ट्रेडिंग के ऊपर वीडियो आप लोग देख लेना, अकाउंट ओपनिंग की वीडियो देख लेना, कहीं पर कोई डाउट लगे तो कमेंट सेक्शन में पूछ लेना, कमेंट करना, मैं वीडियो उसके बाद जरूर लेकर आऊँगा। बाकी I hope so आप लोगों को सब कुछ समझ में आया होगा। वीडियो थोड़ी सी लंबी हो गई लेकिन समझाने की बहुत अच्छे से कोशिश करी है। अगर समझ में आया हो तो लाइक के बटन पे क्लिक कर देना, मोटिवेशन बढ़ता है भाई इससे। बाकी चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे हिट कर लेना, क्योंकि इन फ्यूचर में आप सभी लोग को हमारे यूट्यूब चैनल पर ऐसी वीडियोस मिलने वाली है। तो चलिए गाइस, हम लोग यहाँ पर अपनी वीडियो को एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक टाटा, बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।